सुबह का नाश्ता हो या फिर वो हल्की फुल्की भूख या फिर बच्चों को देना है टिफ़िन में कुछ हेल्दी सा, टेस्टी सा, तो ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर से ट्राई करें, जो बहुत कम टाइम में और बहुत कम इंग्रेडिएंट में बनकर तैयार हो जाएगा। तो वीडियो अगर आज की पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कटोरी सूजी ली है। तो आधा कटोरी सूजी से हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो सूजी की क्वान्टिटी आप डबल कर लें। दो चम्मच यहाँ पर बेसन ऐड करेंगे। एक कटोरी यहाँ पर पानी लिया, आधा पानी इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें कोई भी गांठें, कोई भी लम्स बिल्कुल भी ना रहे। तो ये नाश्ता जो हम बिना दही के बनाकर तैयार करेंगे, इसमें दही बिल्कुल भी हम ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे, बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है ये। तो यहाँ पर पहले आप थोड़ा थोड़ा ही पानी इसमें ऐड करें, तो ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा पानी और इसमें ऐड कर देंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बैटर यहाँ पर हमारा कंप्लीट है। इसी तरह का बैटर हमें चाहिए। यहाँ पर दो से तीन चम्मच जितना पानी और इसमें बचा है। अब इसको लिड से कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब जिन कटोरी में हम इस नाश्ते को बनाएंगे उनको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर बड़ी कटोरी में बना सकते हैं या फिर इस तरह की छोटी कटोरी हो तो उनमें भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो ये लग दिखने में बहुत अच्छा लगता है और बच्चे इसे बड़े शौक से ले जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ऑयल से अच्छे से कटोरी को ग्रीस कर दिया और यहाँ पर बैटर भी हमारा अच्छे से कंप्लीट हो चुका है, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब इसमें यहाँ पर एक चम्मच जितनी हमने पिसी हुई चीनी ऐड की है। इस चीनी से ये मीठा नहीं होगा पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। एक चम्मच यहाँ पर कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे पहले इसमें। तो इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इसमें यहाँ पर हम एक चम्मच जितना नींबू का रस ऐड करेंगे और दो पिंच यहाँ पर सोडा ऐड करेंगे। तो दोनों चीज़ों को हमें बिल्कुल एंड में ऐड करना है। यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें यहाँ पर हम एक चम्मच जितना पानी और ऐड करेंगे। थोड़ा सा ये बैटर गाढ़ा लग रहा है हल्का सा। तो यहाँ पर जो बचा हुआ पानी था उसमें से हमने यहाँ पर एक चम्मच जितना पानी लिया है। तो पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। तो बैटर इसी तरीके का हमें चाहिए। अब इसको यहाँ पर कटोरी में डालते हैं। तो आधी आधी कटोरी हमें भरना है क्योंकि ये फूलेगा तो ये डबल हो जाएगा, तो ज़्यादा कटोरी हम इसकी बिल्कुल भी नहीं भरेंगे। और जिस बर्तन में हम इसको स्टीम कर रहे हैं उसको भी हमने गैस पर रख दिया। तो चलते हैं इनको स्टीम करते हैं। तो इस तरह से हमने जाली रख ली है यहाँ पर और इन कटोरी को इस जाली के ऊपर रखकर लिड से कवर करके यहाँ पर आठ से नौ मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये नाश्ता छोटा है तो ये कम टाइम में स्टीम हो जाएगा। अगर बड़ी कटोरी में बना रहे हो तो ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसको यहाँ पर हाई फ्लेम पे हमने आठ मिनट के लिए छोड़ा था। तो आठ मिनट में नाश्ता अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो नाश्ता हमारा यहाँ पर कंप्लीट है। सारे नाश्ते को यहाँ पर हम निकाल लेंगे। इस नाश्ते को यहाँ पर थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो नाश्ता हमारा यहाँ पर हल्का हल्का ठंडा हो चुका है। तो इस नाश्ते को यहाँ पर हम कटोरी में से निकाल लेंगे। बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो इस नाश्ते को बनने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई करें। आप देख सकते हैं बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही मुलायम नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो सारा ही नाश्ता हम कटोरी में से इस तरह से निकाल लेंगे। चाहे तो आप इस नाश्ते को ऐसे ही ले सकते हैं। हम इस नाश्ते को हल्का सा रोस्ट करेंगे जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी स्पॉन्जी और काफ़ी फूला फूला नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो चलते हैं इसको रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने फ्राई पैन में थोड़ा सा ही ऑयल लिया है, एक चम्मच जितना ऑयल लिया है छोटी चम्मच से। अब इसमें थोड़ा सा राई ऐड कर देंगे, थोड़े से करी पत्ते ऐड कर देंगे। अब इसमें यहाँ पर थोड़ी सी हम कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड करें, तीखी कम होती है पर इससे जो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। थोड़ा सा मैगी मसाला ऐड कर देंगे। तो अगर आप बच्चों को दें तो इस तरह से मैगी मसाला उसमें डालें तो काफ़ी अच्छा सा इसका टेस्ट बढ़ जाता है और बच्चे बड़े शौक से इसको 10 से 15 सेकंड के लिए इन मसालों को यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद जो हमने नाश्ता बनाया था वो सारा ही नाश्ता इसमें ऐड कर देंगे और दो मिनट के लिए इस नाश्ते को अलटते पलटते अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यहाँ पर। तो इसको यहाँ पर आप मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करें अलटते पलटते। तो इस तरह से एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं, बहुत ही कम टाइम में। और देखा आपने आधा कटोरी सूजी से हमने इतना सारा नाश्ता बनाकर तैयार किया है। तो इस तरह से सुबह की भाग दौड़ में या फिर हल्की फुल्की भूख में आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो इस तरह से अलटते पलटते इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यहाँ पर। तो आपने देखा कि हमने दही का इसमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है, सूजी और पानी से हमने इतना शानदार नाश्ता बनाकर तैयार किया है। तो इसको यहाँ पर अच्छे से दबाते हुए भी हम इसको रोस्ट कर लेंगे और इस तरह से अलट दे पलट दे ताकि मसाले इस पर अच्छे से कोट हो जाए। तो नाश्ता हमारा यहाँ पर कंप्लीट है। इस नाश्ते को अब हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा मज़ेदार नाश्ता यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। इस नाश्ते को आप चाय चटनी केचप के साथ ले सकते हैं या फिर अपनी मनपसंद कोई भी चटनी के साथ आप ले सकते हैं। तो मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि एकदम जालीदार और एकदम स्पॉन्जी हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से करें और इस रेसिपी के रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच.